बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Five class open page number forty of exercise three A of your new countdown book. Today we will solve question number three. Select the correct answer from the given options. इनमें से करेक्ट आंसर हमने बताना है गिवन ऑप्शंस में से। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है three by thirteen plus nine by ninety one. हम इनको सॉल्व करते हैं। हम यहाँ पे लिख लेते हैं question number three part A हमारे पास है three by thirteen plus nine by ninety one. तो हम थर्टीन और नाइन्टी वन का एलसीएम लेंगे। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एलसीएम और थर्टीन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी वन। तो हमने यहाँ पे डिनोमिनेटर में जो है वो नाइन्टी वन बनाना है। थ्री बाई थर्टीन इसको हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास नाइन्टी वन आएगा। Plus nine by ninety one इसको ऐसे ही लिख लेंगे। Twenty one seven three ज़ा twenty one by ninety one plus nine by ninety one. Twenty one plus nine by ninety one और इसमें हम ट्वेंटी वन में नाइन ऐड कर लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी बाय नाइन्टी वन। तो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन में जो आंसर आएगा वो हमारे पास thirty by ninety one answer आएगा। अब हम इसका बी पार्ट सॉल्व करते हैं। हमारे पास है twenty six by fifty nine minus four by nineteen. अब हम फिफ्टी सेवन का और नाइनटीन का एलसीएम लेंगे। यहाँ पे हमारे पास हम सबसे पहले थ्री पे डिवाइड करेंगे इसको, थ्री वन ज़ार थ्री और ये फाइव था, इसमें से टू बाकी बचेगा, ट्वेंटी सेवन बनेगा, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन और नाइनटीन एज it is आ जाएगा। उसके बाद नाइनटीन वन ज़ार नाइनटीन और नाइनटीन वन ज़ार नाइनटीन, नाइनटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो फिफ्टी सेवन आता है। इसका मतलब हमारे पास एलसीएम आ रहा है फिफ्टी सेवन। हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में फिफ्टी सेवन बनाएंगे। इसमें ऑलरेडी फिफ्टी सेवन है, twenty six by fifty seven इसको ऐसे ही लिख देंगे माइनस। अब यहाँ पे इस नाइनटीन को हमने फिफ्टी सेवन बनाना है, नाइनटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी सेवन आएगा। इसी थ्री से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे। उसके बाद हम twenty six by fifty seven minus four three ज़ार ट्वेल्व बाई फिफ्टी सेवन लिख देंगे और यहाँ पे हमारे पास डिनोमिनेटर सेम हो गए, दोनों साइड पे फिफ्टी सेवन आ गया नीचे और हम यहाँ पे फिफ्टी सेवन लिख देंगे एलसीएम और यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स माइनस ट्वेल्व हमारे पास आ जाएगा। ट्वेंटी सिक्स माइनस ट्वेल्व हमारे पास फोर्टीन बाई फिफ्टी सेवन आ जाएगा। तो हम इसको फोर्टीन बाई फिफ्टी सेवन वाले ऑप्शन को टिक कर लेंगे। इसका सी पार्ट है हमारे पास eight by fifteen plus seven by five plus one by thirty. अब हम फिफ्टीन का, फाइव का और थर्टी का एलसीएम ले लेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू ज़ार सिक्स एंड सिक्स फाइव ज़ार थर्टी। तो हमारे पास एलसीएम आ जाएगा थर्टी। इसके डिनोमिनेटर में हमने थर्टी बनाना है। फिफ्टीन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा। फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, इसी टू से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे।
5 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 6 से। 5 सिक्स आर थर्टी आता है और यहाँ पे ऑलरेडी वन बाई थर्टी है तो इसको हम कुछ भी नहीं करेंगे, एज it is लिख देंगे। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा सिक्सटीन बाई थर्टी और यहाँ पे seven six are forty two, forty two by thirty और वन बाई थर्टी, इनको हम ऐड कर लेंगे। Sixteen plus forty two plus one by thirty और इनको हम ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा fifty nine, fifty nine by thirty. अब डी पार्ट है हमारे पास two whole one by three minus one whole four by five minus two by fifteen और इसको हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेंगे। थ्री टू ज़ार सिक्स और इसमें वन ऐड किया तो seven, seven by three minus five one ज़ार फाइव और फाइव में फोर ऐड किया तो नाइन बाय फाइव, ऐसे ही आ जाएगा माइनस टू बाय फिफ्टीन। अब हमारे पास है यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ रहा है थ्री, फाइव और फिफ्टीन और हम यहाँ पे थ्री, फाइव और फिफ्टीन का एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हमारे पास आ जाएगा फिफ्टीन। यहाँ पे डिनोमिनेटर में हम फिफ्टीन बनाएंगे। यहाँ पे हमने थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन आएगा। इसी फाइव से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई कर लेंगे। यहाँ पे फाइव है डिनोमिनेटर में, फाइव को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इस ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे। यहाँ पे minus two by fifteen as it is लिख लेंगे। यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास thirty five by fifteen minus twenty seven by fifteen minus two by fifteen. यहाँ पे हम अब इनको माइनस कर लेंगे। यहाँ पे thirty five minus twenty seven minus two, thirty five minus twenty seven हमारे पास एट आ जाएगा और एट माइनस टू हम लिखेंगे by fifteen equals to eight minus two equals to six by fifteen हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो हम सिक्स बाई फिफ्टीन वाले ऑप्शन को टिक कर लेंगे। अब हमारे पास ई पार्ट है इसका two whole one by three minus one whole one by ten, इसको हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखते हैं। थ्री टू ज़ार सिक्स और इसमें हम वन ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा seven by three minus ten one ज़ार टेन, उसमें वन ऐड करेंगे इलेवन बाई टेन हमारे पास आ जाएगा माइनस वन बाई सिक्स। अब हम थ्री, टेन और सिक्स इनका हम एलसीएम ले लेंगे। यहाँ पे हमारे पास एलसीएम आ जाएगा टू थ्री ज़ार सिक्स, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी। इसका मतलब है हमने डिनोमिनेटर में थर्टी बनाना है। सेवन बाई थ्री, थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा।
Three ten ज़ार थर्टी माइनस यहाँ पे इलेवन बाई टेन है, टेन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा, टेन को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा। माइनस वन बाई सिक्स है, सिक्स को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा। अब हमारे पास आ जाएगा seventy by thirty minus eleven three ज़ार thirty three by thirty minus five divided by thirty. अब हम यहाँ पे इनका एलसीएम लिख लेंगे, seventy minus thirty three minus five. यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा सेवेंटी माइनस थर्टी थ्री हमारे पास आएगा थर्टी सेवन और थर्टी सेवन माइनस फाइव हमारे पास आएगा थर्टी टू बाय थर्टी। अब हम इसको डिवाइड करके चेक करते हैं, थर्टी वन ज़ार थर्टी और इसमें हमारे पास रिमाइंडर आ जाएगा टू, तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा one whole two by thirty. ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये न्यूमिनेटर वाली वैल्यू बड़ी आ रही है और ये डिनोमिनेटर वाली वैल्यू छोटी आ रही है, इसको हम डिवाइड करके होल की फॉर्म में इसका आंसर लिखेंगे। यहाँ पे हमारे पास जितने भी राइट आंसर्स आए थे उसको हमने सर्कल कर लिया है। आप अपनी बुक पे यहाँ पे ये सॉल्व कर लेंगे, कंप्लीट करेंगे अपनी अपना बुक वर्क। यहाँ पे फर्स्ट का आंसर आएगा thirty by ninety one, B का आंसर आ रहा था fourteen by fifty seven, C part का आंसर आ रहा था फिफ्टी नाइन बाई थर्टी और डी पार्ट का आंसर आ रहा था sixteen by fifteen, six by fifteen और ई पार्ट का हमारे पास आंसर आ रहा था one whole two by thirty. लेकिन यहाँ पे आपके बुक में ऑप्शन लिखा हुआ था one whole one by thirty, तो यहाँ पे ये रॉन्ग है, आप इसको ठीक कर लेंगे, वन की जगह पे यहाँ पे टू लिख लेंगे और one whole two by thirty आपका आंसर आ जाएगा। आप खुद भी इसको सॉल्व करके चेक कर सकते हैं। आज के लिए आपके इतने ही क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री के ये सारे पार्ट आपने सॉल्व करने हैं, इनकी प्रैक्टिस करनी है और अपना बुक वर्क कंप्लीट करना है। बुक वर्क का एक्सरसाइज थ्री ए का क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री ये आप सबने कंप्लीट करना है और इनकी प्रैक्टिस करनी है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। अल्लाह हाफिज़।